Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं या फिर आप एक व्यूअर हैं, YouTube पर वीडियोस को देखते हैं, तो फ्रेंड्स आज की इस video में मैं आपको YouTube के एक ऐसे खास फीचर के बारे में बताने वाला हूं जिसका आपको ज़रूर यूज़ करना चाहिए, जिसका नाम है YouTube एम्बिएंट फीचर। ये एम्बिएंट फीचर क्या है, इसको कैसे यूज़ करना है, कैसे आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं, ये सारा मैं इस video में डिटेल में बताने वाला हूं। तो video को पूरा शुरू से लेके लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। video को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे ambient mode को ऑन ऑफ करने के लिए हमें सबसे पहले अपने YouTube की जो एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है। मैंने यहाँ पे YouTube की एप्लीकेशन ओपन कर ली है और मैं यहाँ पे कोई भी एक वीडियो आपको प्ले करके दिखाता हूँ। जैसे ये वाली वीडियो है, मैं इसको प्ले कर लेता हूँ। ठीक है, मैंने इसे स्टॉप कर दिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इस video को स्टॉप करने के ऊपर टॉप राइट कॉर्नर में सेटिंग का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ambient mode का कोई ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको सबसे पहले ये बताना चाहता हूँ कि ambient mode का जो ऑप्शन है वो आपको डार्क थीम में मिलेगा। मतलब जब अपनी आप YouTube की स्क्रीन को, जो आपकी YouTube की एप्लीकेशन है उसको डार्क थीम ब्लैक स्क्रीन में कन्वर्ट कर लेंगे, ब्लैक थीम में कन्वर्ट कर लेंगे, तो आपको एम्बिएंट का ऑप्शन देखने को मिलता है। वो कैसे ऑन ऑफ करना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो मैं इसको यहाँ पे नीचे कर देता हूँ और ऊपर आप देख सकते हैं टॉप राइट कॉर्नर में हमारे चैनल का जो आइकन है, आपको उसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पे सेटिंग का एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको सबसे ऊपर जनरल का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको थर्ड नंबर पे अपीयरेंस का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आप देख सकते हैं डार्क थीम में आपको कन्वर्ट करना है, तो मैं डार्क थीम सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरी जो YouTube की एप्लीकेशन है वो पूरी ब्लैक हो गई है, ब्लैक स्क्रीन आ गई है, ब्लैक थीम लग गई है इसमें, ये आप देख सकते हैं। तो हम जो वीडियो प्ले कर रहे थे वो नीचे वाली ये वीडियो को मैं फिर से ऊपर कर देता हूँ और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ सेटिंग्स के अंदर जाके, यहाँ पे ऊपर टॉप राइट कॉर्नर में सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और अब आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें एम्बिएंट का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ambient mode. ठीक है, अब इसको ऑन ऑफ कैसे करना है, जैसे मैं इस पर क्लिक कर दूंगा तो ये जो एम्बिएंट का मोड है वो ऑन हो गया है, आप देख सकते हैं इस तरीके से।
तो मैं आपको एक बार फिर से करके दिखाता हूँ और बताता हूँ इससे क्या फ़र्क पड़ेगा। तो फिर से सेटिंग पे क्लिक करेंगे और इस मोड को मैं ऑफ़ कर दूँगा, ठीक है, ये ऑफ़ हो गया है। अब आप देख सकते हैं जो ये टाइटल लिखा हुआ है, जो आपकी वीडियो का टाइटल है, उसके बैक साइड की स्क्रीन आपको बिल्कुल ब्लैक दिख रही होगी। ठीक, आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लैक स्क्रीन दिखाई दे रही होगी आपको। लेकिन जब मैं ambient mode ऑन करूँगा तो ये दिखने में और ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगी। आप देख सकते हैं सेटिंग पे जाके मैं ambient mode पे क्लिक करता हूँ, उसे ऑन कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं अब ये कितनी कलरफुल हो गई है। पीछे की जो स्क्रीन है वो ग्रीन में कन्वर्ट हो गई है, मतलब जो आपका टाइटल है वो चमकने लगा है, उसकी बैकग्राउंड जो है। तो ये देखने में काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है, आपको देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। इसीलिए आपको इस फीचर को यूज़ करना ज़रूरी है, मतलब आपको इस फीचर को यूज़ ज़रूर करना चाहिए। एक बार आप ट्राई करके देखें। अब आप कोई भी वीडियो देखेंगे तो आपको इस तरीके की स्क्रीन नज़र आएगी। तो इस तरीके से आप ambient mode को यूज़ कर सकते हैं, उसे ऑन ऑफ कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.